हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel R K I T I में। तो दोस्तों, आज के हम इस सेशन में देखने वाले हैं जो I T I first year का आपका employability skill है, इसका mairathan class लगाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में आपका I T I first year में जितने भी impliability skill से चैप्टर आते हैं उन सभी चैप्टर को बारी बारी से हम एक ही वीडियो में सभी क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो को अपने ज़्यादा ज़्यादा फ्रेंड सर्किल में शेयर करिएगा और एक बात और, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इससे पहले दोस्तों मैराथन का हम बहुत सारा वीडियो, चाहे I T I electrician का ले लीजिए या फिर ड्राइंग का ले लीजिए, ओके, तो ये सब वीडियो ऑलरेडी हम अपने यूट्यूब चैनल पे डाले हुए हैं, तो आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, उसमें सभी वीडियो आपको मिल जाएगी। ओके दोस्त, तो यह वीडियो ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए, फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि सभी को लाभ मिल सके। और यह वीडियो आप एग्ज़ाम से पहले ज़रूर वॉच करिएगा। आपसे यही रिक्वेस्ट है कि एग्ज़ाम से पहले ये सभी वीडियो जितने भी आज हम mairathan class लगाएंगे वो वीडियो आप ज़रूर वॉच करिएगा, ठीक है। तो अगर आप एक ही वीडियो में फुल वॉच कर लेते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एग्ज़ाम में बेनिफिट मिलेगी, अच्छा मार्क्स देखने को मिल सकता है। ओके दोस्त, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं आपके I T I के एग्ज़ाम में पच्चीस क्वेश्चन आता है, तो एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, यानी पचास नंबर का यह आपका एम्प्लॉयबिलिटी होता है। तो बहुत ही इजी भी है और अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो बहुत हार्ड भी हो जाता है। ओके, तो चलिए फिर यह mairathan class आप लोग जरूर लगाइएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें लेसन पहला इसमें है इंग्लिश लिटरेसी, यानी अंग्रेजी साक्षरता। ओके, अंग्रेजी साक्षरता। तो अंग्रेजी साक्षरता में
क्वेश्चन नंबर पहला बोल रहा है ए रिज्यूम should be, यानी एक बायोडाटा होना चाहिए। तो दोस्तों एक बायोडाटा कैसा होना चाहिए? शॉर्ट एंड प्रिसाइज होना चाहिए, फैंसी एंड रंगीन होना चाहिए, या फिर लंबी और विस्तृत जानकारी होना चाहिए, परिवर्तित शब्द और संक्षिप्त नाम होना चाहिए। तो देखिए दोस्त, एक बायोडाटा, तो बायोडाटा को आप रिज्यूम भी बोल सकते हैं। ओके, रिज्यूम क्या होता है, उसमें कोई भी आपकी जानकारी क्या क्या रहती है, जैसे नाम आपका रहता है, पिताजी का नाम रहता है, आपका एकेडमिक होता है, जितना आप पढ़ाई किए हैं उसका विवरण होता है, उसके बाद आपका डिग्री, कोई डिग्री लिए हैं उसका विवरण होता है, और आपका एड्रेस का विवरण होता है। यानी कि दोस्तों जो भी उसमें फिट करते हैं तो आपका संक्षिप्त और सटीक जानकारी एक बायोडाटा में रहती है। ओके, तो इस रिगार्डिंग आपका राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके दोस्त, क्वेश्चन नंबर टू है, नौकरी में दिए किए जाने वाले कर्तव्य और जिम्मेदारियों का लिखित विवरण कहलाता है। क्या कहलाता है? सीवी कहलाता है, या फिर जॉब डिस्क्रिप्शन कहलाता है, या रिज्यूम कहलाता है, या जॉब एप्लीकेशन कहलाता है। तो दोस्त नौकरी में किए जाने वाले कर्तव्यों और जिम्मेदारियों का जो लिखित विवरण होता है वह जॉब डिस्क्रिप्शन कहलाता है। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या होना चाहिए? After receiving interview call, interview call receive हो गया है तो what is the next step, उसके बाद क्या करना चाहिए? पहला है सेंड एप्लीकेशन लेटर, आवेदन पत्र भेजें। दूसरा रिज्यूम तैयार करें। Then तीसरा साक्षात्कार में उपस्थित हों। और चौथा दिया है सेंड रिज्यूम, रिज्यूम भेजें। तो दोस्तों इस पर का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी साक्षात्कार में उपस्थित हो। जब आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आ गया तो आप क्या करेंगे? अपीयर एट इंटरव्यू, इंटरव्यू में आप शामिल हो। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, दिए गए वाक्य के लिए उपयुक्त डब्ल्यू एच शब्द का चयन करें। ओके, तो एनिमल do you like, या डैश है, इसके आगे क्या लगेगा? विच लगेगा, वाई लगेगा, वेयर लगेगा, या फिर वेन लगेगा। ओके, या वेन लगेगा। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यहाँ पे विच होगा। ठीक है, विच माने कौन सा, कौन सी, यानी कौन सा एनिमल do you like, आप कौन सा एनिमल पसंद कर रहे हो। ओके, तो यहाँ रिक्त स्थान पे विच आ जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, दिए गए वाक्य में रोहन शब्द के बाद सही विराम चिन्ह का चयन कीजिए। ओके, तो Rohan, David and Ram are playing hide and seek. तो दोस्तों यहाँ पे जैसे रोहन है, रोहन के बाद कामा लगेगा, अर्ध विराम लगेगा, उसके बाद डेविड होगा एंड होगा राम। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? कामा हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर चुनें। How have you been, how माने कैसे, have you been यानी दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर चुनें। तो how have you been का क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यानी very well and you, very well and you हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, दिए गए प्रश्न का सही उत्तर चुने। क्या दिया है, when did the accident happen. ठीक है, when did the accident happen क्या हो जाएगा, in the hotel, during travelling, at साढ़े दस लास्ट नाइट या ऑन the table. Okay, तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, at ten thirty last night. Okay, when did the accident happen at ten thirty last night, तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, choose the correct tense of the verb, यानी क्रिया का सही काल चुने। I dash music when I was child. Okay, तो ऑप्शन पहला दिया है लर्न, दूसरा I am learning, तीसरा will learning, चौथा लर्नट। यानी दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। देखिए I dash music when I was, यहाँ जब वाज लगा है तो ए पास्ट पास्ट टेंस है, तो इसमें क्रिया का क्या लगता है, सेकेंड फॉर्म लगता है। ओके, तो यहाँ पे देखिए लर्न में सीखना होता है, L E R N learn का जो सेकेंड फॉर्म होता है लर्न हो जाएगा। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, सीवी को के रूप में भी जाना जाता है। दोस्तों कैरिकुलम विटो जो सीवी होता है इसका फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रख लेंगे, यह कई एग्जाम में पूछ चुका है। जो कैरिकुलम होता है विटाई विटाई इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है, सीवी का फुल फॉर्म, तो कैरिकुलम विटाई याद रख लेंगे। Is also known as, उसको और भी नाम से जानते हैं, कैसे, रिज्यूम से जानते हैं, रिज्यूम नाम से जानते हैं, जॉब डिस्क्रिप्शन, कवर या एप्लीकेशन लेटर। तो दोस्तों जो सीवी होता है उसको हम रिज्यूम से भी जानते हैं। ओके, या रिज्यूम कहिए या सीवी कहिए, बात एक ही होता है बात। ओके दोस्त, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके दोस्त, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा आप लोग अपने फ्रेंड सर्किल में फॉरवर्ड जरूर करिए। ओके, ताकि सभी को लाभ मिल सके। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस मैराथन को देखने के बाद निश्चित रूप से आपको जरूर सहायता, हेल्प जरूर एग्जाम में मिलने वाला है। ओके दोस्त, तो आठ नंबर का जो राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें तो तुलनात्मक विशेषण में से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, यानी your pencil is dash than mine, यानी दोस्तों तुलनात्मक विशेषण से रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। Your pencil is dash than mine, क्या इसके बीच में आएगा? यहाँ पे शार्प आएगा, शार्पर आएगा, ब्लंट आएगा या फिर थिक आएगा। तो दोस्त इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा इस जगह पे क्या आएगा, शार्प आ जाएगा। ओके, that mine, यानी राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है, क्रिया के सही भविष्य काल के साथ रिक्त स्थान भरें। ओके, we dash दिया है to the zoo after breakfast, ठीक है, वी दिया है हम, डैश दे दिया है टू जू मतलब चिड़ियाघर गए आफ्टर ब्रेकफास्ट, जो ब्रेकफास्ट होता है उसके बाद हम चिड़ियाघर गए हम लोग। तो यहाँ बीच में है तो बीच में क्या आएगा, वेंट आएगा, आर गोइंग, हैड गोइंग या फिर will going. Okay दोस्त, तो जो खाली स्थान है उस जगह क्या भरा जाएगा, याद रखेंगे will go. Okay, तो यहाँ पे क्या फील होगा, will go. ठीक है, हम चिड़ियाघर जाएंगे आफ्टर ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट के बाद हम चिड़ियाघर जा रहे होंगे। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सही सेंटेंसेज ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, fill in the blank with correct word, सही शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। They dash good friend, तो दोस्तों इस बीच में क्या फील होगा उसको बता बताना है। दे माने वे होता है, डैश गुड माने अच्छा, फ्रेंड मित्र हैं, वे अच्छा मित्र हैं, तो क्या भरा जाएगा, is, M, R या फिर वाज। ओके, तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। देखिए यहाँ दे है, दे एक बहुवचन है तो इसके साथ आर जुड़ जाएगा, याद रखेंगे। और यहाँ पे इज जो है, इज एक वचन है, तो दे के जगह अगर राम रहता तो राम is good friend हो जाता। ठीक है, यानी कि राम के साथ रहता, एक वचन रहता तो यहाँ पे इज रहता, याद रखेंगे। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, आर लगेगा खाली स्थान पे। क्वेश्चन नंबर बारह है दोस्त, क्रिया के वर्तमान प्रगतिशील काल से रिक्त स्थान की पूर्ति करें। ओके, यानी fill in the blank with present progressive tense of the verb. The train dash through the tunnel. Okay, तो the train, the train यानी train through the tunnel, tunnel पे जा रही है, थ्रो गई है। ओके, क्या तो इसके बीच में क्या फील होगा, पासेड होगा, is passing, had passing या फिर वाज पासिंग हो जाएगा। तो क्या होगा दोस्त, यहाँ याद रखेंगे जो ट्रेन होता है, train is passing through the tunnel, यानी ट्रेन टनल को पास कर रही है। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यहाँ पे is passing हो जाएगा। ठीक है दोस्त, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअर का सेंटेंस है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, filling the blank with proper interrogative adjective, यानी उचित प्रश्नवाचक विशेषण के रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। डैश are you going, ठीक है, तो डैश दिया है are you going, dash के स्थान पे हमें इंट्रोगेटिव कोई सेंटेंस फिल करना है। तो पहला दिया है हु, दूसरा वेयर, तीसरा विच और चौथा दिया है दूसरा चौथा दिया है डब्ल्यू एच ए वाह। तो दोस्तों ये मिस्टेक है, वाह होता नहीं है, वाट हो सकता है इस जगह पे। ओके, तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यानी who are you going. ठीक है, who are you going, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, उचित सर्वनाम के रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। I made this cake dash, क्या भरा जाएगा, my self, your self, him self या फिर it self. तो दोस्तों इस खाली स्थान पे my self भरा जाएगा। ओके, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यहाँ पे my self हो जाएगा। I made this cake myself. Okay, right answer option A सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, उचित सर्वनाम से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। She made this cake dash itself, myself, herself या फिर हिमसेल्फ। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यानी she made this cake क्या हो जाएगा, हर सेल्फ हो जाएगा। यहाँ पे सी लगा है तो हर सेल्फ हो जाएगा, अगर यहाँ पे सी के जगह ही लगता तो हिम सेल्फ हो जाता। ओके, तो यहाँ पे सी लगा है तो हो जाएगा herself. Right answer option C सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्त, उचित कर्मवाचक सर्वनाम से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। सी हैज हर्ट डैश, क्या भरा जाएगा? My self, her self, himself. देखिए सी लगा है, it self, तो दोस्तों यहाँ पे सी लगा है तो सी के साथ क्या आ जाएगा? हर सेल्फ आ जाएगा। ओके, यहाँ सी है तो सी के साथ हर सेल्फ, अगर यहाँ ही रहता तो ही के साथ हिम सेल्फ होता। ठीक है, इस बात का याद रखेंगे। तो यहाँ सी है तो हर सेल्फ हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, दिए गए वाक्य के लिए उपयुक्त विशेषण से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। The little girl dash eye revealed her mischief. तो दोस्तों इस रिक्त स्थान में भरना है, चुबी हो जाएगा, वीक हो जाएगा, शॉर्ट साइट हो जाएगा, ट्विंकिंग हो जाएगा। तो याद रखेंगे इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ट्विंकिंग हो जाएगा। ठीक है, ट्विंकिंग हो जाएगा। The girl little girl twinkling eyes revealed her mischief हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, filling the blank with suitable place preposition. उपयुक्त स्थान पूर्वसर्ग के रिक्त स्थान की पूर्ति करें। My house is dash the third floor. दोस्तों my house is, यहाँ बीच में खाली स्थान है, क्या भरा जाएगा? एट भरा जाएगा, इन भरा जाएगा, ऑन भरा जाएगा या फिर अंडर भरा जाएगा। ओके, तो देखिए house is on the third floor. Okay, house यानी घर है थर्ड फ्लोर पर, ऑन लगेगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सही प्रश्न भरे dash is the speaker at the function. तो वाट होगा, वेन होगा, वाई होगा या फिर हु हो जाएगा। तो दोस्तों उन्नीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Who is the speaker at the function, माने फंक्शन का स्पीकर कौन है। हु माने कौन होता है, वाई माने क्यों होता है, when means कब होता है, what means क्या होता है। तो इन चारों के बारे में भी आप याद रखेंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्न स्तर की भाषा को भी कहा जाता है, यानी low level language is also called. तो लो लेवल लैंग्वेज को क्या कहा जाता है दोस्त? याद रखेंगे असेंबली लैंग्वेज। ओके, जो लो लेवल लैंग्वेज होती है उसे हम असेंबली लैंग्वेज कहते हैं या मशीन लैंग्वेज कहते हैं। ओके, मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, असेंबली लैंग्वेज। ओके दोस्त, ठीक है, सॉरी दोस्त, असेंबली लैंग्वेज नहीं, उसे मशीन लैंग्वेज कहते हैं। ओके, तो मशीन जो लैंग्वेज होती है वह लो लेवल लैंग्वेज कहलाती है। तो इस पर इसका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ओके, जो मशीन लैंग्वेज होती है उसे हम लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं। दोस्तों लैंग्वेज दो प्रकार की होती है कंप्यूटर में, एक लो लेवल लैंग्वेज होती है, एक हाई लेवल लैंग्वेज होती है। तो लो लेवल लैंग्वेज ये मशीन लैंग्वेज हो गया, और बाइनरी भी होता है, जीरो वन होता है। और जो हाई लेवल लैंग्वेज होता है इसमें जैसे जावा होता है, सी प्लस प्लस होता है, पर्ल होता है और फॉरट्रान होता है। तो ये सब जो है हाई लेवल लैंग्वेज होता है। बेसिक होता है, कोबोल होता है, ठीक है। तो ये सब हाई लेवल लैंग्वेज होती है। तो इस प्रश्न में पूछा है लो लेवल लैंग्वेज, तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। मशीन लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, उच्चारण को संदर्भित करता है, यानी प्रोनाउन रिफर टू। प्रोनाउन किसको रिफर करता है? तो किसको करता है? डिप्टहुड को, कॉन्सोनेंट को, पंक्चुएशन को, प्रोडक्शन ऑफ साउंड को। तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। प्रोडक्शन ऑफ साउंड को शो करता है कौन? Punctuation refer. Okay, option D से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, निम्नलिखित शब्दों के समूह को अर्थपूर्ण वाक्य में पुनर्व्यवस्थित करें। Teacher slash school slash work slash she slash a slash age. तो दोस्तों निम्न शब्दों समूह को अर्थपूर्ण वाक्य में पुनर्व्यवस्थित, इसको पुनर्व्यवस्थित करता है, पुनर्व्यवस्थित करना है। ओके, तो यह कुल मिला देंगे तो क्या हो जाएगा? सी वर्क, सी वर्कड, ठीक है, as a school teacher. Okay, she worked as a school teacher, वह स्कूल टीचर के तौर पे कार्य करती है। ओके, तो इस पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रखेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार का अगर प्रश्न मिल जाए टूटा फूटा तो क्या करेंगे? सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट मतलब कर्ता, then उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ठीक है, then उसके बाद वर्ब का आ, क्रिया लिखेंगे। ओके, क्रिया लिखेंगे, then उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे। ठीक है दोस्त, तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? तो सब्जेक्ट यहाँ पे सी है। ओके, सब्जेक्ट यानी कर्ता, सब्जेक्ट हो गया सी, और वर्क, सब्जेक्ट के बाद क्या है? वर्ब है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा है यहाँ पे वर्कड, then उसके बाद ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार इजी से हम बना लेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, अचानक और प्रबल भावना को व्यक्त करने वाले शब्द को कहते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे। अचानक और प्रबल भावनाओं को व्यक्त करने वाले शब्द को आ, क्या कहते हैं दोस्त, याद रखेंगे, उसको हम इंजेक्शन कहते हैं या इंटरजेक्शन कहते हैं। ओके, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, उसे इंटरजेक्शन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, जब आप शिक्षक, प्रशिक्षक या पर्यवेक्षक जैसे उच्च अधिकारियों का अभिवादन करते हैं तो आपको उपयोग करना चाहिए, क्या करना चाहिए उपयोग? गुड मॉर्निंग, हेल हेलो या है या हाय। तो दोस्तों जब आप शिक्षक, प्रशिक्षक या कोई पर्यवेक्षक है तो उच्च अधिकारी हैं, तो जब हम उनको अभिवा अभिवादन करते हैं तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, तो देखिए जैसे मॉर्निंग रहता है तो मॉर्निंग रहेगा तो गुड मॉर्निंग कहेंगे, अगर आफ्टरनून रहता है तो गुड आफ्टरनून, या फिर इवनिंग रहता है तो गुड इवनिंग। ठीक है, ये प्रोफेशनल बोलने का तरीका होता है दोस्त। तो इस प्रकार इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, आंसर शब्द में एक मूक अक्षर कौन सा है? ओके, तो दोस्तों साइलेंट लेटर जैसे होता है ना, जैसे साइलेंट लेटर कोई होता है W A L K walk, walk है तो एल क्या है इसमें, साइलेंट है। तो उसी प्रकार आंसर, आंसर शब्द में एक मूक अक्षर यानी साइलेंट अक्षर कौन सा है? तो याद रखेंगे दोस्तों जो साइलेंट आंसर है, आंसर में मूक यानी साइलेंट लेटर कौन सा है, तो डब्लू है। ओके, डब्लू है आंसर। ओके, इसमें जो डब्लू है आंसर, देख रहे हैं आंसर, तो डब्लू इसमें क्या है, एक साइलेंट वर्ड है के रूप में वर्क कर रहा है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, which one of those of discussion equators, यानी कौन सा do as चर्चा शिष्टकार का है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे जो लिसन टू अदर्स होता है वह चर्चा शिष्टकार का है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, कौन सा do as चर्चा शिष्टकार का है? ठीक है, तो ट्वेंटी सेवन नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, आर्गू अननेसेसरी हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है दोस्त, कार्डिनल नंबर कौन सा है, which one of the cardinal number. तो दोस्तों कार्डिनल नंबर को आप याद रखेंगे टेन होता है। ओके, जो कार्डिनल नंबर होता है वह टेन होता है, दस होता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, which one is a cardinal number. तो अब रोमन में कार्डिनल नंबर छाटना है, तो इसमें कौन हो जाएगा कार्डिनल नंबर, कार्डिनल नंबर कौन सा हो जाएगा? तो देखिए कार्डिनल नंबर उससे पहले टेन हो, हो रहा था, अब इसमें एक्स नहीं होगा, ए नहीं होगा, ए नहीं होगा, थ्री हो जाएगा। ओके, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Then फिर है what is the cardinal number, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, अब क्या हो जाएगा कार्डिनल नंबर? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। कोई भी जब वर्ड है तो दोस्त वह कार्डिनल नंबर हो रहा है, ठीक है। रोमन वगैरह लगे रहेगा या टेंथ लगे रहेगा तो कोई कार्डिनल नंबर होगा नहीं, केवल जो वर्ड होता है वह कार्डिनल नंबर होता है। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आगे है कार्डिनल नंबर कौन सा है, वन है, फिफ्थ है, एट है, सेकंड है। तो थर्टी वन में क्या हो जाएगा आंसर, वन हो जाएगा। ठीक है, वन जो है कार्डिनल नंबर है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, विस्मयादि बोधक वाक्य कौन सा है। नीचे दिया गया है चार ऑप्शन, इसमें विश्व विस्मयादि बोधक को छांटना है। तो पहला दिया है what a beautiful house is, दूसरा it is beautiful house, तीसरा it is beautiful house, चौथा your house is beautiful. ठीक है दोस्त, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। लास्ट में देखिए विस्मयादि बोधक दिया है चिन्ह, तो what a beautiful house is हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, कौन सक्रिय आवाज में है, यानी which one is a active voice, कौन सी एक्टिव वॉइस है। तो याद रखेंगे दोस्त इस चार ऑप्शन में से ए आपका है, जैसे Ram has passed the exam, तो ए आपका एक्टिव वॉइस होता है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, निष्क्रिय आवाज कौन सा है। तो अभी एक्टिव वॉइस देखे थे, तो अभी पैसिव वॉइस इसमें से कौन है, तो Mohan is painting a house यह है, या फिर she was reading a book, या her birthday was celebrated by us, चौथा है I have seen the movie. तो दोस्तों यहाँ पे क्लियरली दिया गया है her birthday was celebrated by us, जिसमें बाई लगता है वह आपका पैसिव वॉइस होता है, एक्टिव से पैसिव बनाया जाता है। Okay, active voice passive voice होता है। तो इन चार ऑप्शन में से आपका her birthday was celebrated by us, option C सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, कौन सा एक संयोजन नहीं है, यानी which one of not a conjunction. Conjunction कौन सा नहीं है, एंड नहीं है, और नहीं है, बट नहीं है, ऑन नहीं है। तो निम्नलिखित चार ऑप्शन में से दोस्तों आपका जो ऑन है यह कंजक्शन नहीं होता है। ओके, याद रखेंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, what is the which one which one is not a benefit of the role playing, यानी भूमिका निभाने का कौन सा लाभ नहीं है। ठीक है दोस्त, पहला है आत्मविश्वास बनाना, दूसरा सुनने का कौशल विकसित करता है, तीसरा है रचनात्मक समस्या समाधान कौशल विकसित करता है, चौथा बेरियत विकसित करता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, यानी बेरियत विकसित करता है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, कौन सा एक स्वर नहीं है। ओके, तो हम जानते हैं स्वर पांच प्रकार का होता है, ए ई आई ओ यू, पांच प्रकार का स्वर होता है, बाकी सभी कॉन्सोनेंट होते हैं यानी व्यंजन होते हैं। तो ए बिल्कुल है, ई बिल्कुल है, एफ नहीं है, आई है। तो पूछा है which one is not a vowel, कौन सा एक स्वर नहीं है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, एफ एक स्वर नहीं होता है, कॉन्सोनेंट होता है, व्यंजन होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छा कार्यालय शिष्टाचार है। ठीक है, तो दोस्तों जो कार्यालय शिष्टाचार होता है औपचारिक रूप से कपड़े पहनना होता है, यानी one should dress formally. Right answer option A बिल्कुल सत्य हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, वह शब्द जिसका उच्चारण दूसरे शब्द के समान ही होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है कहलाता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इसे हम होम फोम कहते हैं। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वह शब्द जिसका उच्चारण दूसरे शब्द के समान ही होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे क्या कहते हैं, होम फोन कहते हैं। ओके, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों अब हम लेसन टू पे आ गए हैं, जो IT literacy यानी IT साक्षरता से जितने भी प्रश्न हैं उनको देखेंगे। ओके, तो आप हमारे चैनल पे बने रहिए दोस्तों। यह mairathan class है, वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है लेकिन आप धैर्य रखेंगे, सभी क्वेश्चन को एनालिसिस जरूर करिएगा, ठीक है, ताकि एग्जाम में बहुत ही बेनिफिट आपको देखने को मिल जाए। ओके, तो चलिए फिर IT literacy का भी क्वेश्चन हम देख लेते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन पहला है, एक बाइट डैश बराबर होता है। तो दोस्तों एक बाइट, देखिए सबसे बड़ा जो कंप्यूटर में होता है, सबसे जो छोटा होता है वह बिट होता है। ओके, तो दोस्तों एक बाइट, एक बाइट बराबर होता है कितना, आठ बिट के, याद रखेंगे। ओके, एक बाइट बराबर आठ बिट होता है। तो इस का क्या हो जाएगा option, right answer option C सही हो जाएगा। एक बाइट बराबर आठ बिट होता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सत्य हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके दोस्त, क्वेश्चन नंबर टू है इसमें, कंप्यूटर का दिमाग कौन सा है। तो ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर का, बार बार एग्जाम में पूछ ही लेता है। तो दोस्तों जो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर को बोला जाता है, किसको बोला जाता है, सी पी यू को बोला जाता है। ओके, फुल फॉर्म याद रख लेंगे सी पी यू का, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, एक कंप्यूटर सिस्टम के होते हैं, क्या होते हैं, एक कंप्यूटर सिस्टम के होते हैं। तो एक कंप्यूटर सिस्टम के क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर और प्रोग्राम होते हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होते हैं। तो दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सत्य बोल रहा है। एक कंप्यूटर में क्या होते हैं, हार्डवेयर होते हैं और सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर जिसे हम छू नहीं सकते हैं, जैसे सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, और हार्डवेयर हम जिसे छू कर महसूस कर सकते हैं। तो कंप्यूटर में दोनों होते हैं, पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, एक प्रोग्राम जो दूसरे प्रोग्राम को संशोधित करके संक्रमित करता है कहलाता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। उसके हम उसे हम क्या कहते हैं, वायरस कहते हैं। वायरस दोस्तों क्या होता है, एक प्रोग्राम को दूसरे प्रोग्राम को संशोधित करके संक्रमित यानी वायरस कर देता है, उसे हम वायरस कहते हैं। तो वायरस को दूर करने के लिए एंटीवायरस का डोज हम देते रहते हैं कंप्यूटर में। इसमें क्वेश्चन फाइव है, कंप्यूटर उपयोगकर्ताओं को वेब पेज का पता लगाने और उस तक पहुंचने में सक्षम बनाने के लिए उपयोग किए जाने वाले सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन को कहा जाता है। क्या कहा जाता है, web browser, web server, website या ईमेल। ठीक है दोस्त, तो देखिए इसमें क्या होता है कि वेब पेज का पता लगाने और उस तक पहुंचने में सक्षम बनाने के लिए उपयोग किए जाने सॉफ्टवेयर, तो निम्न चार विकल्पों में से दोस्त कोई सॉफ्टवेयर है ही नहीं। ओके, याद रखेंगे। तो दोस्तों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर होता है जैसे हम अपने मोबाइल में जितना भी एप्लीकेशन चलाते हैं तो वो सब क्या होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जैसे फेसबुक हुआ, ट्विटर हुआ या व्हाट्सअप हुआ, ये सब क्या होता है, सॉफ्टवेयर होते हैं। लेकिन web browser, web server, website, email, ये सब सॉफ्टवेयर नहीं होते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इंटरनेट पर दी गई अवैध गतिविधियां कहलाती है। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, उसे हम साइबर क्राइम कहते हैं। इंटरनेट पर दी गई अवैध गतिविधियां को हम क्या कहते हैं? साइबर कहते हैं, साइबर क्राइम कहते हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक क्षेत्रीय, राष्ट्रीय या वैश्विक क्षेत्र में फैले कंप्यूटर नेटवर्क को कहा जाता है, यानी computer network that spans and regional, nation or global are is called. तो ग्लोबल या नेशन यानी राष्ट्रीय और ग्लोबल में फैला हुआ जो नेटवर्क है उसे दोस्त क्या कहा जाएगा? तो उसे हम वैन कहते हैं। ठीक है, वैन का मतलब वाइड फुल फॉर्म होता है, वाइड एरिया नेटवर्क होता है। ओके, यह विश्व भर में जो इंटरनेट फैला हुआ है तो उसको यह कंट्रोल करता है वैन के द्वारा। दोस्तों जो लैन होता है लोकल एरिया नेटवर्क होता है, इसका फुल फॉर्म लैन का। तो यह क्या होता है, हमारे क्षेत्रीय में आसपास सीमित रहता है लैन। ठीक है, और मैन जो होता है तो मैन का जो आपका मेट्रो सिटीज होती है वहाँ पे मैन का प्रयोग किया जाता है। ओके, तो इन सब को आप याद रख लेंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, सी पी यू में होता है। तो सी पी यू में क्या होता है दोस्तों? एल यू होता है, स्टोरेज डिवाइस एंड एल यू होता है, इनपुट आउटपुट डिवाइस होती है, या फिर input input device and control unit होता है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जो सी पी यू होता है, सी पी यू मतलब कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट जो होता है उसमें क्या होता है? Control unit and L U. तो एल यू का फुल फॉर्म भी पूछ लेता है, याद रख लेंगे, अरिथमेटल अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट होता है। ओके, तो दोस्तों जो सी पी यू होता है उसमें कंट्रोल यूनिट और एल यू पाई जाती है, याद रखेंगे। राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सी पी यू का मतलब है। तो सी पी यू क्या है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। तो क्या हो जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कम दूरी के लिए किस प्रकार के नेटवर्क का प्रयोग किया जाता है? लीजिए आ गया। तो कम दूरी के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? लैन का प्रयोग किया जाता है। क्या है? ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और विश्व भर में दूरी जो लंबी दूरी है उसके लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वैन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और दोस्तों कम दूरी के लिए एक हार्ट स्टार भी होता है, हॉट स्टार वगैरह, हॉट स्टार नहीं हॉट स्पॉट वगैरह होता है, उसको भी कम दूरी के लिए प्रयोग किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, एक ईमेल में आप प्राप्तकर्ता ईमेल पता कहाँ जोड़ेंगे जिसे अपना ईमेल की प्रति भेजना भेजते हैं? तो कहाँ जोड़ेंगे? टू जोड़ेंगे, सी सी जोड़ेंगे, बी सी सी जोड़ेंगे, सब्जेक्ट जोड़ेंगे। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, टू के जगह जोड़ेंगे। ओके, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल में एक रो और एक कॉलम का इंटरसेक्शन कहलाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो एक रो यानी देखिए दोस्तों, इसको हम रो बोलते हैं और इसको हम कॉलम बोलते हैं। ओके, तो एक रो और एक कॉलम के बीच में ये जो होता है इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम सेल कहते हैं। ठीक है, एक रो हो गया, एक कॉलम हो गया, इसके बीच में जो ये बॉक्स है इसको हम सेल कहते हैं, कक्ष कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एम एस एक्सेल में वर्कशीट के संग्रह को के रूप में जाना जाता है। तो वर्क एम एस एक्सेल में वर्कशीट जो होती है दोस्त, उसके संग्रह के रूप में किसे जाना जाता है? याद रखेंगे, वर्कबुक को रखा जाता है। ठीक है, कार्य पुस्तिका को जाना जाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में सेल में एक फार्मूला डालने के लिए हमें एक ऑपरेटर के साथ एंट्री शुरू करनी चाहिए। तो कौन सा एंट्री शुरू करनी चाहिए? याद रखेंगे, बराबर की एंट्री शुरू रखनी चाहिए। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एम एस पेंट में कौन सा एक्सटेंशन समर्थित नहीं है? यानी in M S Paint which extension is not supported. तो dot J P E G, dot D O C, dot G I F, dot P N G. तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। जो एम एक्स पेंट होता है, ठीक है, उसमें dot docs D O G documents जो होता है वह एक्सटेंशन समर्थित नहीं होता है, नहीं सपोर्ट करता है। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, किस ओरिएंटेशन में टेक्स्ट को लंबाई के हिसाब से प्रिंट किया जाता है? ठीक है, लैंडस्केप में, मार्जिन में, पोर्ट्रेट में या फिर वेट में। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे दोस्तों। चित्र जो होता है पोर्ट्रेट होता है, उसमें लंबाई के हिसाब से प्रिंट किया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, किस ओरिएंटेशन में टेक्स्ट को चौड़ाई के हिसाब से प्रिंट किया जाता है? तो अभी लंबाई के हिसाब से देखे थे, लंबाई के हिसाब से क्या हम देखे थे, तो पोर्ट्रेट देखे थे। अब चौड़ाई है तो चौड़ाई के हिसाब से क्या देखते हैं, लैंडस्केप देखे हैं। ओके दोस्तों, जो लैंडस्केप होता है पोर्ट्रेट होता है। जैसे हम अपनी मोबाइल क्या करते हैं, अपनी मोबाइल अगर सीधे रखते हैं तो क्या होता है, यह पोर्ट्रेट हो जाता है। ठीक है, तो लंबाई के हिसाब हो जाएगा। और जब अपनी मोबाइल को फ्लैट कर देंगे इस प्रकार तो ये जो है लैंडस्केप हो जाता है, यानी चौड़ाई के हिसाब से हो जाता है। ओके, तो यही क्वेश्चन पूछा है कि ओरिएंटेशन में टेक्स्ट की चौड़ाई के हिसाब से प्रिंट जब किया जाता है तो लैंडस्केप में किया जाता है, और जब लंबाई के हिसाब से किया जाता है तो पोर्ट्रेट में किया जाता है। इन दोनों बात को आप याद रखेंगे। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, प्रोग्राम जो अन्य प्रोग्राम को संशोधित करके संक्रमित करता है कहलाता है, तो उसे क्या कहेंगे, वायरस कहेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है, स्प्रेडशीट एक्सटेंशन के साथ सहेजी जाती है, यानी दोस्तों जो स्प्रेडशीट होती है are saved with extension, किसके साथ स्प्रेडशीट सेव होती है, तो याद रखेंगे dash dot X L S, इसके अनुसार जो स्प्रेडशीट है सेव्ड होती है डॉट एक्स एल एस के साथ। तो आपका ऑप्शन ए ही बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, the expansion of LAN is, LAN का विस्तार है, तो अभी बताए हैं लैन का full form local area network होता है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा, लोकल एरिया नेटवर्क। अगला प्रश्न है, रोम का विस्तार है। दोस्तों रोम मेमोरी का भाग होता है, तो यह क्या होता है, यह परमानेंट मेमोरी होता है, यानी जब बिजली चली जाती है तो भी इसमें जो डाटा होता है सेव्ड रहता है। रोम को नॉन वोलेटाइल मेमोरी कहा जाता है, इसको भी आप याद रखेंगे। और दोस्तों जो इसका फुल फॉर्म होता है तो रीड ओनली मेमोरी होता है। ओके, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। रैम को रीड ओनली मेमोरी होता है, और एक होता है रैम, ठीक है, इसको full form random access memory होता है, इसको भी आप याद रखेंगे। जो आपका रैम होता है तो रैम का जो फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सिस मेमोरी होता है, ठीक है, मेमोरी होता है। और जो रोम होता है तो रीड ओनली मेमोरी हो जाता है। दोस्तों जो रैम होता है यह टेम्परेरी मेमोरी होती है, यानी बिजली चले जाने पर इसमें जितना भी डाटा उपलब्ध होता है वह सब खत्म हो जाता है, ठीक है। और इसे हम वोलेटाइल मेमोरी भी कहते हैं। ओके, इसको आप दोनों को याद रखेंगे, ये इम्पोर्टेंट है। तो रोम का विस्तार है रीड ओनली मेमोरी। अगला प्रश्न है वैन का विस्तार है, तो वैन का विस्तार ऊपर बता दिए हैं, वाइड एरिया नेटवर्क, नेटवर्क। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। दोस्तों जो विश्व भर में है, पूरे दुनिया में है, जो भारतवर्ष में ब्रॉड के तौर पे इंटरनेट सर्विस दे रहा है, तो इसके बदौलत दिया जा रहा है, वैन के बदौलत, वाइड एरिया नेटवर्क के बदौलत। ओके, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, What does A S A P stand for in S M S language? S M S language में ए एस ए पी का फुल फॉर्म। तो दोस्तों ए एस ए पी का जो फुल फॉर्म होता है एज सुन, याद रख लेंगे, एज सुन एज पॉसिबल, ठीक है, as soon as possible, as soon as possible होता है ए एस ए पी का एस एम एस लैंग्वेज के रूप में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कॉपी कमांड के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन है, याद रख लेंगे। जो कॉपी कमांड के लिए दोस्तों है तो कंट्रोल प्लस सी होता है, पेस्ट के लिए कंट्रोल प्लस we होता है। ओके, याद रख लेंगे। और जो दोस्तों कंट्रोल प्लस एक्स दिया है तो ये कट के लिए होता है। ओके, इसको आप याद रखेंगे। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कॉपी कमांड के लिए कंट्रोल प्लस सी होता है। प्रश्न अगला है, कट कमांड के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? देखिए आ गया कट कमांड के लिए। तो कट कमांड के लिए क्या होता है? कंट्रोल प्लस एक्स होता है कट कमांड के लिए। मतलब कोई भी फाइल यहाँ से काट करके और कहीं और शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हट कर और कहीं और चला जाता है तो उसे हम कट करते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एक्स के हम कट करते हैं, याद रखेंगे।
आगे है दोस्त, सभी का चयन करें कमांड के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, यानी what is a shortcut keys of select all. जैसे दोस्त इसको पूरा को हमें सिलेक्ट करता सिलेक्ट करना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पूरे को सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस ए दबा देंगे तो ये पूरा टेक्स्ट हमारा सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस ए है तो इससे हम सिलेक्ट ऑल कर लेंगे, सभी को सिलेक्ट कर लेंगे। और कंट्रोल प्लस we को बता ही दिए हैं क्या होता है, पेस्ट होता है, कंट्रोल प्लस सी कॉपी होता है और कंट्रोल प्लस एक्स जो होता है कट होता है। चारों के बारे में आप अच्छे से याद रख लेंगे, एग्जाम में जरूर पूछेगा। अगला है शॉर्टकट पेस्ट कमांड के लिए, तो पेस्ट के लिए क्या होता है, कंट्रोल प्लस we होता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन अगला है, चौथी पंक्ति और चौथे कॉलम का सेल का पता करें। तो दोस्तों यह बहुत ही वी वी आई प्रश्न है, इसे आप याद रख लेंगे। जो चौथी पंक्ति और चौथी जो ये होता है उसके लिए, तो देखिए जो चौथी पंक्ति होता है, चौथी पंक्ति में क्या होता है, डी होता है, यानी ए बी सी डी, चौथी पंक्ति में डी होता है। उसके बाद चौथी जो कॉलम होता है उसमें फोर होता है। ओके, तो इसको आप याद रख लेंगे। चौथी पंक्ति और चौथे कॉलम में क्या हो जाएगा, कौन सा सेल हो जाएगा, तो डी फोर हो जाएगा। ओके, यही दोस्तों पूछता अगर दूसरी पंक्ति और दूसरा कॉलम तो क्या हो जाता, बी टू हो जाता। तो इस प्रकार आप याद रख लेंगे। यहाँ पे चौथी पंक्ति और चौथी कॉलम दिया है तो डी फोर हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विंडोज में नवनिर्मित फोल्डर का डिफ़ॉल्ट का नाम क्या है? तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, आप इसे याद रख लेंगे। जो न्यू फोल्डर होता है, कोई भी फाइल को सेव करने के लिए क्या होता है, न्यू फोल्डर खोला जाता है, उसमें नाम इंटर करके सेव कर लिया जाता है। तो यही क्वेश्चन बोल रहा है, विंडोज में नवनिर्मित फोल्डर का डिफ़ॉल्ट का नाम क्या है, तो न्यू फोल्डर है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, एफ वाई आई का विस्तार क्या है? दोस्तों एफ वाई आई का विस्तार पूछा है तो याद रख लेंगे फॉर your information, ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म होता है फॉर your information, तो राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, for your information. F Y I का full form for your information हो जाएगा, राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, सभी हटाई गई फाइलों को कहाँ संग्रहित किया जाता है? तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। सभी हटाई गई फाइलों को कहाँ संग्रहित किया जाता है? सीडी में, आधिकारिक फोल्डर में, या फिर व्यक्तिकरण फोल्डर में, या रिसाइकल बिन में। तो दोस्तों बहुत इजी प्रश्न है, रिसाइकल बिन में सभी डिलीट फोल्डर फाइल को कलेक्ट किया जाता है। अगर यहाँ से हम डिलीट करते हैं तो समाप्त हो जाता है पूर्ण रूप से। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, टेलीफोन लाइन को पीसी से जोड़ने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों याद रखेंगे जो मॉडम होता है, मॉडम का उपयोग टेलीफोन लाइन को पीसी से जोड़ने के लिए किया जाता है। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कॉपी कमांड के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सा है? तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कॉपी कमांड के लिए बताए थे control plus C. Okay, right answer option B सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा सूचना सुरक्षा का नहीं है? ठीक है, कौन सा सूचना सुरक्षा का नहीं है? तो पहला दिया है पासवर्ड का अनुमान लगाने के लिए कठिन प्रयोग, दूसरा किसी को भी पासवर्ड बताना, तीसरा समय समय पर अपने पीसी का बैकअप डेटा लें, चौथा लैपटॉप, हार्ड डिस्क और मोबाइल उपकरण को एनक्रिप्ट करें। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यानी disclose password to anyone. Question में जो बोला है कि कौन सा सूचना सुरक्षा का सुरक्षा का नहीं है, तो यही है, किसी को भी पासवर्ड बताएं। दोस्तों अगर किसी को आप पासवर्ड बता देते हैं तो आपका जो अनचाहा जो डाटा है कोई भी चुरा सकता है। ठीक है, तो यह है आपका, यह सुरक्षा नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, साइबर अपराध कौन सा है? तो साइबर अपराध कौन सा होता है दोस्त, याद रख लेंगे, ऑनलाइन जो गैम्बलिंग होता है यह साइबर अपराध होता है। Right answer option. तो दोस्तों जो साइबर अपराध होता है यह ऑनलाइन गैम्बलिंग होता है। राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, कौन सा फाइल मैनेजर टूल है जो विंडोज के साथ आता है? ओके, तो दोस्तों जो विंडोज के साथ होता है विंडोज एक्सप्लोरर होता है। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। जो विंडोज एक्सप्लोरर होता है वह विंडोज के साथ आता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, सर्च इंजन कौन सा है? फ्लिकर है, हॉटमैन है, फेसबुक है, गूगल है। तो इन चार में से दोस्तों सर्च इंजन कौन सा है? तो आप इजी से बता सकते हैं, गूगल है। गूगल में जो मन तो हम सर्च कर सकते हैं, यह सर्च इंजन कहा जाता है। राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, which one is a search engine. निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन है? फ्लिकर है, आउटर है, हॉटमैन है, याहू है। तो दोस्तों उपयुक्त चार ऑप्शन में से आपका जो याहू है यह सर्च इंजन है। ओके, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन थर्टी नाइन है, सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है? तो सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है दोस्त? याद रखेंगे जो फेसबुक है आपका, फेसबुक आपका सोशल नेटवर्किंग साइट है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, वेब ब्राउजर कौन सा है? फेसबुक है, हॉटमैन है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, आउटलुक है। तो दोस्तों जो वेब ब्राउजर है वह इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आ, दो प्रकार का होता है डिवाइस, एक इनपुट डिवाइस होता है और एक आउटपुट डिवाइस होता है। दोस्तों इनपुट डिवाइस का मतलब जो हम इनपुट देते हैं, मतलब अपने हाथ का प्रयोग करके इनपुट डाटा को भेजते हैं। तो जैसे इनपुट डाटा में क्या क्या आ जाएगा याद रख लेंगे। आ, जो इनपुट डाटा होता है इसमें जॉयस्टिक होता है, ओके, माउस हो गया, ठीक है, कीबोर्ड हो गया, तो ये सब क्या होता है, इनपुट डिवाइस होता है। और दोस्तों जो आउटपुट डिवाइस होता है जो बाहर हमें देता है, और आपका जैसे बाहर देता है जैसे स्पीकर हो गया, मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, तो ये सब जो है आउटपुट डिवाइस है। ओके, तो उपयुक्त दोस्तों ऑप्शन जो बी है वह सही हो जाएगा। जो आपका जॉयस्टिक होता है, जॉयस्टिक इस यह आपका इनपुट डिवाइस है जो गेम खेलने में के काम आता है जॉयस्टिक से। तो राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, कंप्यूटर का आउटपुट डिवाइस कौन सा है? तो कौन सा आउटपुट डिवाइस है? माइक या इनपुट डिवाइस है, माउस यह भी इनपुट डिवाइस है, प्रिंटर दो जो है यह आउटपुट डिवाइस होता है, और कीबोर्ड भी आपका इनपुट डिवाइस है। तो उपयुक्त जो दोस्तों चार है, चार ऑप्शन में से प्रिंटर, आपका जो प्रिंटर है यह आउटपुट डिवाइस होता है। Okay, right answer option A सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, कौन सा स्टोरेज डिवाइस नहीं है? प्रिंटर है, वीडियो टेप है, U S B flash drive है, मेमोरी कार्ड है। तो दोस्तों कौन सा उपयुक्त चार में से स्टोरेज डिवाइस नहीं है? तो जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। प्रिंटर कोई स्टोरेज डिवाइस नहीं होता है। बाकी आपका वीडियो टेप होता है, यू एस बी होता है, मेमोरी कार्ड, ये सब स्टोरेज डिवाइस होती है, लेकिन प्रिंटर कोई स्टोरेज डिवाइस नहीं होती है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, सोशल नेटवर्किंग साइट्स का नुकसान कौन सा है? तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स है इसका नुकसान कौन सा है? तो दोस्तों मेक एडिक्टिव यानी लत लगना, सबसे बड़ा नुकसान यही है, लत लग जाना। ओके, यही कारण है कि आज इंटरनेट से आदमी बच नहीं सकता है। एक प्रकार का क्या है, यह मानसिक लत है। तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है दोस्त, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प किसी शब्द के पर्यायवाची को दर्शाता है जिसे हम एम एम एस वर्ड में टाइप करते हैं? क्या दर्शाता है? देखिए, कोश, वर्तनी जांच, हाइपरलिंक, शैली। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, थीजरस यानी कोश जो होता है वह पर्यायवाची को दर्शाता है जिसे हम एम एस वर्ड में टाइप करते हैं। तो निम्नलिखित में से राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कोश हो जाएगा, थीजर सर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, आप ए टी एम से पाँच सौ रुपये निकालते हैं, ए टी एम मशीन पाँच हज़ार रुपये देती है, निम्नलिखित में से कौन सा नैतिक रूप से सही होगा? ओके, तो दोस्तों मेक ए कंप्लेन, क्या करेंगे? आपको शिकायत करनी चाहिए, ठीक है, न कि टेक the money, रुपये रख लें, यह नहीं कर मतलब किया जाना चाहिए। आपका नैतिक क्या है, नैतिक क्या बनता है राष्ट्र राष्ट्र के प्रति? मेक ए कंप्लेन, अगर आप पाँच सौ रुपये डाल रहे हैं, पाँच हज़ार निकल रहा है, तो श्योरली है आपको शिकायत दर्ज करनी चाहिए। ओके, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये बिल्कुल सत्य हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब हम दोस्तों कम्युनिकेशन स्किल देखेंगे यानी संचार कौशल देखेंगे लेसन तीन के बारे में। लेसन दो तक हम Employbility स्किल का कंप्लीट कर लिए। अब लेसन तीन में हमारा है कम्युनिकेशन स्किल यानी संचार कौशल। तो इसके बारे में जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं चलिए हम देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन इसमें पहला है केजिन मीन्स यानी कैजेन का अर्थ है। तो दोस्तों जो कैजेन का अर्थ है क्या दर्शाता है? निरंतर सुधार यानी कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट को दर्शाता है। जो कैजेन होता है, कैजेन का अर्थ कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
क्वेश्चन टू है इसमें, समूह चर्चा में दिए गए व्यंजन का सही संदर्भ चुने, क्षमा करें मैं डैश क्या होगा? इंटरप्टिंग होगा, बाधा डालना, समझित जताना, सहमति दर्शाना। तीसरा है सारांश, चौथा एक बिंदु पर जोर देना। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यानी बाधा डालना, क्षमा करें मैं बाधा डालना हो जाएगा, इंटरप्टिंग हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन तीन है इसमें, संचार जिसमें शब्दों के उपयोग के बिना सूचनाओं का आदान प्रदान कहलाता है, शामिल है, कहलाता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों उसको हम क्या बोलते हैं? राइटन कम्युनिकेशन, लिखित संचार बोलते हैं। यानी संचार का वह माध्यम जिसके कारण बिना सूचनाओं का आदान प्रदान, मतलब बिना शब्दों के उपयोग के बिना, मतलब कोई शब्द हम बोल नहीं रहे हैं लेकिन फिर भी सूचनाओं का आदान प्रदान हो जा रहा है, तो किसके द्वारा पॉसिबल है? रिटन कम्युनिकेशन, यानी लिखित संचार के द्वारा। तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, किसी विशेष कार्य के प्रति समर्पण कहलाता है, क्या कहलाता है? आत्मविश्वास, प्रतिबद्धता, बुद्धिमत्ता, सत्यनिष्ठा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, प्रतिबद्धता कहलाता है। किसी विशेष कार्य के प्रति समर्पण प्रतिबद्धता कहलाता है। राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसी विशेष कार्य के प्रति समर्पण कहलाता है। तो दोस्तों किसी विशेष कार्य है उसके प्रति जो समर्पण होता है प्रतिबद्धता कहलाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एम एस का विस्तार क्या है, यानी एस एम एस का विस्तार क्या है। तो इम्पोर्टेंट है प्रश्न, इसको आप याद रखेंगे। जो एस एम एस होता है उसका विस्तार होता है जो शॉर्ट मैसेज सर्विस होता है। ओके, शॉर्ट मैसेज सर्विस होता है। जो दोस्त एस एम एस होता है उसका full form short message service होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, स्मार्ट लक्ष्य में स्मार्ट लक्ष्य के लिए एस का अर्थ है। स्मार्ट लक्ष्य के लिए एस का अर्थ है यहाँ पे क्या है? तो याद रख लेंगे दोस्त, एस का मतलब स्पेसिफिक है, यानी विशिष्ट है। Okay, right answer option C सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, हाव भाव नाखून काटना दिखाता है, क्या दिखाता है? तो असुरक्षा दिखाता है, मतलब गेस्टिंग वाइटिंग नेल्स हो, मतलब हाव भाव नाखून काटना दिखाता है क्या? असुरक्षा, असुरक्षा दिखाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाव भाव तेज और सीधा चलना दिखाता है, क्या दिखाता है? तो आत्मविश्वास दिखाता है। Okay, right answer option C सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाव भाव ब्रिक्स इरेक्ट वाक दिखाना क्या कहलाता है? तो दोस्तों उसको भी आत्मविश्वास कहते हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, लक्ष्यों को वर्गीकृत किया जाता है किससे? गुड एंड बैड से, या इनर एंड आउटर से, या इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक से, या short term and long term से। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अल्पकालिक और दीर्घकालिक से। ओके, जो हमारा लक्ष्यों का जो वर्गीकृत किया जाता है वह अल्पकालिक और दीर्घकालिक से किया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, लक्ष्यों को वर्गीकृत किया गया है। तो लक्ष्यों को वर्गीकृत कैसे किया गया है? दीर्घकालिक और अल्पकालिक लक्ष्य से। ओके, तो राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आमने सामने संचार में बॉडी लैंग्वेज होता है। जब आमने सामने कम्युनिकेट होता है तो उस स्थिति में दोस्त बॉडी लैंग्वेज क्या होता है? तो याद रखेंगे जो बॉडी लैंग्वेज होता है पचपन डिग्री होता है। Okay, right answer option C सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, आंतरिक प्रेरणा है। तो आंतरिक प्रेरणा क्या होती है? आंतरिक प्रेरणा दीर्घकालीन होती है, लॉन्ग लास्टिंग होती है। Okay, right answer option B सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, केवल आनंद प्राप्त करने के लिए गाने सुनना इसके अंतर्गत आता है। तो केवल आनंद लेने के लिए गाने सुनना किसके अंतर्गत आता है? याद रखेंगे सराहनीय सुनना यानी एप्रिसिएट लिसनिंग इसके अंतर्गत आता है। राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। सोलह नंबर का प्रश्न है, प्रेरणा श्रेणियां में है। तो प्रेरणा श्रेणियां में क्या है? याद रख लेंगे दोस्तों, क्या है? आंतरिक और बाह्य है, इंट्रिंसिक है और एक्सट्रिंसिक है। किसमें? प्रेरणा श्रेणियों में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शोर, गर्मी या ठंडक शारीरिक परेशानी के अंतर्गत आता है। तो ये सब किसके अंतर्गत आता है दोस्तों? तो पर्यावरण बाधा के अंतर्गत आता है। ओके, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, आवाज की पिच का उठना और गिरना कहलाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रख लेंगे, स्वर कहलाता है। आवाज का गिरना और उठना क्या कहलाता है? स्वर कहलाता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मानव प्रयासों में सही और गलत के अध्ययन को कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्त? तो इसको हम आचार विचार कहते हैं। मानव प्रयासों में सही और गलत के अध्ययन को हम आचार और विचार कहते हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भूमिका निभाने में क्या कमी होती है? यानी जो भूमिका होती है वह निभाने में क्या कमी होती है? तो दोस्तों याद रख लेंगे, राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, वास्तविक स्थिति प्रदान नहीं करता है। यानी भूमिका निभाने में जो कमी रहती है वह वास्तविक स्थिति प्रदान नहीं करता है। राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, समस्या समाधान प्रक्रिया में समाधान का चयन करने के बाद आगे क्या आना चाहिए? तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, आगे क्या आना चाहिए याद रख लेंगे। आगे जो है समाधान लागू करें, यह आना चाहिए। यानी समस्या समाधान प्रक्रिया में समाधान का चयन करने के बाद आगे क्या आना चाहिए? तो आगे समाधान लागू करें। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपको थकना बिल्कुल नहीं है, कंटिन्यू क्लास को कंटिन्यू वॉच करना है, देखना है, जब तक यह मैराथन ख़त्म नहीं होना है, ख़त्म नहीं हो जाता, आपको बिल्कुल नहीं उठकर जाना है। तो शुरू से लास्ट तक आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, बहुत कुछ इसमें सीखने को आपको मिलेगा। ठीक है, और एग्ज़ाम देने से पहले यह employability skill का mairathan class ज़रूर आप लोग लगाइएगा। ओके दोस्तों, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो अगर मेहनत पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने मित्र फ्रेंड सर्किल को फॉरवर्ड ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओके दोस्त, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बोल रहा है, कौन सा कारक लोगों को प्रेरित करने में मदद करता है? ठीक है, तो दोस्तों जो कौन सा कारक है जो लोगों को प्रेरित करने में मदद करता है? ध्यान की कमी, आत्मविश्वास की कमी, दिशा की कमी या फिर घबराहट की कमी। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, घबराहट की कमी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, पब्लिक स्पीकिंग का थ्री पी कौन सा है? याद रखेंगे जो पब्लिक स्पीकिंग है इसका जो थ्री पी कौन सा है, क्या होता है? तो उसका जो थ्री पी होता है दोस्तों, प्रिपेयर होता है, प्रैक्टिस होता है, परफॉर्म होता है। जो थ्री पी का मतलब होता है प्रिपेयर, प्रैक्टिस, और परफॉर्म होता है। ओके, तो थ्री पी याद रख लेंगे, prepare, practice, perform. Right answer option B सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, साक्षात्कार शिष्टाचार के लिए क्या करें, कौन सा है? तो पहला ऑप्शन दिया है घबराहट, दूसरा अनौपचारिक पोशाक, तीसरा क्लैम दृष्टिकोण, चौथा है अत्यधिक हाव भाव। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जो साक्षात्कार शिष्टाचार के लिए क्या करें कौन सा है, तो क्लेम दृष्टिकोण है, यानी कैम अप्रोच है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, साक्षात्कार शिष्टाचार में कौन सा नहीं है? ओके, तो साक्षात्कार शिष्टाचार में कौन सा नहीं है, याद रख लेंगे दोस्तों, कौन सा नहीं होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी सही हो जाएगा, lie about your ability to get a job. Okay, right answer option D सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, बोलने में कौन बाधा है? तो which one is a barrier to speak, बोलने में कौन बाधा है? तो याद रख लेंगे, बोलने में घबराहट जो होती है वह बाधा उत्पन्न होती है। दोस्तों आप कभी बोले नहीं हैं, एकाएक आपको चार जन के बीच में या फिर स्टेज पे खड़ा कर दिया जाए तो सबसे पहले क्या होगा, आपके अंदर घबराहट होगी। ठीक है, तो बोलने में यही बाधा उत्पन्न करती है, घबराहट उत्पन्न करती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, कौन सा एक साक्षात्कार में शिष्टाचार है? तो ये भी सही प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है। बहुत लापरवाही से पोशाक नहीं, नौकरी पाने की योग्यता के बारे में झूठ बोलना बिल्कुल नहीं, अपने आप पर भरोसा रखना, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जो एक साक्षात्कार के लिए शिष्टाचार है वह अपने आप पर विश्वास रखना होता है। ओके, तो इस पर इसका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, कौन सा संचार अच्छा है? दोस्तों कौन सा संचार अच्छा होता है? तो संदेश स्पष्ट और सीधा, यानी message is clear and direct, यह संचार सबसे अच्छा होता है। याद रख लेंगे, जो मैसेज क्लियर होता है, किसी को मैसेज हम क्लियर देते हैं और डायरेक्ट सीधा देते हैं तो वह कम्युनिकेशन सबसे अच्छा होता है। तो इस पर इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, ईमेल शिष्टाचार कौन सा है? तो दोस्तों जो ईमेल शिष्टाचार कौन सा होता है, ईमेल से को छोटा रखें, यानी keep email short. Right answer option A सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी है, कौन सा एक अच्छा संचार माना जाता है? तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कौन सा एक अच्छा संचार माना जाता है? तो sender is positive towards receiver, यानी प्रेषक रिसीवर के प्रति सकारात्मक होता है तो वह अच्छा संचार माना जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी बिल्कुल सत्य हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, किसे खराब संचार माना जाता है? तो अब जब अच्छा संचार माना जाता है तो खराब भी संचार माना जाता होगा, तो किसे खराब संचार माना जाता है? तो दोस्तों जो मैसेज इन एम्बिगुअस होता है, यानी संदेश अस्पष्ट होता है, वह क्या होता है? खराब संचार माना जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मौखिक संचार का कौन सा लाभ नहीं है? तो मौखिक संचार का दोस्तों कौन सा लाभ नहीं होता है? यह रिकॉर्ड के लिए, जो it is for record, जो रिकॉर्ड होता है उसके लिए मौखिक लाभ नहीं होता है। राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, कौन सा ट्रिकल ए सुनने का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों ए सुनने का जो हिस्सा नहीं होता है कौन होता है? एंग्जाइटी होता है, A N X I E T Y, anxiety जो होता है वह ट्रिकल ए सुनने का हिस्सा नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, कौन सा एक आर्टिकल नहीं है? तो याद रख लेंगे जो दोस्तों जो आर्टिकल है निम्न चार में से, यह इन जो है आर्टिकल नहीं होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, कौन सा एक सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक विशेषता नहीं है? प्रतिबद्धता है, अखंडता है, आत्मविश्वास है, अनैतिक है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, अनैतिक कार्य। ओके, ऑप्शन डी बिल्कुल सत्य हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, कौन सा सकारात्मक दृष्टिकोण का परिणाम नहीं है? तो जोश जोश है, रचनात्मक है, उदासीन है या समस्या और रवैया है। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बोर डाउन हो जाएगा, उदासी हो जाएगा। Okay, question number thirty seven है, आधुनिक संचार का नवीनीकरण और प्रभावी साधन कौन सा है? तो याद रख लेंगे दोस्तों, जो आधुनिकरण आधुनिक संचार है का नवीनीकरण और प्रभावी साधन इलेक्ट्रॉनिक्स मेल है। ओके, ई मेल जिसे बोला जाता है वह है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी परम सत्य हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो दोस्तों employability skill के हम लेसन फोर में आ गए हैं। जो हमारा लेसन फोर रहने वाला है उद्यमिता कौशल के बारे में है, ठीक है, इंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स के बारे में है। ओके, तो इसमें जो जितने भी क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन पहला है, वह व्यक्ति जो व्यवसाय की शुरुआत से जुड़ा होता है कहलाता है, क्या कहलाता है? व्यापारी, उद्यमी, बिजनेस बिजनेसमैन या सेल्स एग्जीक्यूटिव। तो दोस्तों वह व्यक्ति जो व्यवसाय के शुरुआत से जुड़ा होता है उसे हम उद्यमी कहते हैं, यानी इंटरप्रीनियर कहते हैं, उद्यमी कहते हैं। तो इस पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। इसमें क्वेश्चन टू है, छोटे पैमाने के व्यवसाय की तुलना में बड़े पैमाने के व्यवसाय की आवश्यकता होती है, क्यों होती है? व्यक्तियों की कम संख्या, पूंजी की कम संख्या, अधिक संख्या में व्यक्ति, छोटी मशीन और उपकरण। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अधिक संख्या में व्यक्ति, यानी छोटे व्यवसाय के कंपैरिजन में जब बड़े व्यवसाय करते हैं तो अधिक संख्या में व्यक्ति उसमें लगते हैं। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री इसमें है, उद्यमिता को के रूप में भी कहा जाता है। तो दोस्तों entrepreneurship is also term as, क्या कहा जाता है? स्वरोजगार, यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी उसे हम बोल देते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन फोर है इसमें, मध्यम विनिर्माण उद्यमों के लिए संयंत्र और मशीनरी के निवेश के बीच कितना कम से कम खर्चा लगना चाहिए? दस लाख से दो करोड़, पच्चीस लाख से पाँच करोड़, दो करोड़ से पाँच करोड़ या फिर पाँच करोड़ से दस करोड़। तो दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पाँच करोड़ से दस करोड़ लगते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एस डब्ल्यू ओ टी विशेषज्ञ में एस का अर्थ है। तो इसमें एस डब्ल्यू ओ टी में एस का क्या अर्थ होता है याद रख लेंगे, स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ, जो एस का अर्थ होता है स्ट्रेंथ होता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आर्थिक विकास में उद्यमी की भूमिका होती है। तो दोस्तों आर्थिक विकास में उद्यमी की क्या भूमिका होती है? बेरोजगारी पैदा करना, स्थिर जीवन स्तर, प्रति व्यक्ति आय में सुधार, क्षेत्रीय विकास को असंतुलित करना। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यानी improvement per capital income. Okay, right answer option C सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, एस डब्ल्यू ओ टी विश्लेषण में कौन सी जोड़ी सहायक है?
ओके दोस्त, तो देखिए एस डब्ल्यू ओ टी में ताकत और अवसर यानी स्ट्रेंथ और अपॉर्चुनिटी, यह दोनों क्या है, जोड़ी सहायक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, कच्चे माल की खरीद, मजदूरी और वेतन का भुगतान, किराया, बिजली, टी सी में निवेश किया गया पैसा आता है, किसमें आता है? तो दोस्तों कार्यशील पूंजी में आता है, वर्किंग कैपिटल में आता है। राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एम एम एस मई का मतलब है, यानी एम एस एम ई का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों एम एस एम ई का मतलब जो होता है याद रख लेंगे, एम एस एम ई का जो मतलब होता है micro small and medium enterprises होता है। Okay, M S M E का micro small and medium enterprises होता है। तो इस पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जो एम एस एम ई का जो फुल फॉर्म होता है micro small and medium enterprises हो जाता है, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम हो जाएगा। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, विचारों, वस्तुओं और सेवाओं के संकुल पर रूप कहलाता है, क्या कहलाता है? प्रचार, सद्भावना, जनसंपर्क, विज्ञापन। तो दोस्तों उसको हम एडवर्टाइजमेंट कहते हैं, विज्ञापन कहते हैं। जो paid form ideas, good and services are called advertisement बोलते हैं। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, माल के उत्पादन में लगे उद्यमों को को कैसे रूप में जाना जाता है? तो किस रूप में जाना जाता है? निर्माण उद्यम में, सेवा उद्यम में, अति लघु उद्यम में, मैक्रो उद्यम में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। इसे हम निर्माण उद्यम में जानते हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है दोस्त, the expensive of G D P is, G D P का विस्तार। तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी डी पी का जो विस्तार होता है आ, याद कर लेंगे, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है। जो दोस्त जी डी पी होता है इसका full form gross domestic product होता है। राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एस I D O का विस्तार है। S I D O, S I D O का जो फुल फॉर्म होता है दोस्त क्या होता है? Small industries
डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन होता है। ओके, याद रख लेंगे, स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन होता है एस I D O का। तो राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। फोर्टीन नंबर का प्रश्न है, विदेशी बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने और संगठन के हित को शीघ्रता से बढ़ावा देने के लिए किस दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है? तो याद रख लेंगे दोस्तों, जो जो ज्वाइंट वेंचर होता है उसका हम प्रयोग करते हैं। Okay, right answer option C सही हो जाएगा। फिफ्टीन नंबर का प्रश्न है, विनिर्माण उद्यमों की स्थिति तय करने के लिए किस निवेश का विचार किया जाता है? चार ऑप्शन है। पहला दिया है कार्यशील पूंजी, दूसरा भवन और पूंजी, तीसरा संयंत्र और मशीनरी, चौथा कर्मचारियों का वेतन। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, संयंत्र और मशीनरी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौन सा एक सही चैनल है जिसके माध्यम से विपणन ग्राहकों तक पहुंचा सकते हैं? ओके, तो इस चैनल आप याद रख लेंगे, ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, मैन्युफैक्चरर, रिटेलर, कस्टमर हो जाएगा। ठीक है, मैन्युफैक्चरर से रिटेलर के पास जाएगा, रिटेलर से बाद कस्टमर के पास जाएगा, यानी निर्माता, खुदरा विक्रेता, ग्राहक। तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। प्रश्न सत्रह नंबर का है, कौन सा एक वेब आधारित लेखांकन है? बीजी है, टैली है, विंग्स है, या चौथा क्या है? तो दोस्तों चौथा ऑप्शन है नहीं, इसका राइट आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option A B C, C सही हो जाएगा, टैली हो जाएगा। ओके, जो आपका एक वेब आधारित लेखांकन है वह क्या होता है? टैली होता है। तो इस प्रश्न का right answer option A sorry C बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके दोस्त, तो ये आपका mairathan class का इतना चार चैप्टर का सभी प्रकार के क्वेश्चन थे जो employability skill में संभावित क्वेश्चन आपके आगामी I T I के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों मेहनत काफ़ी बहुत ज़्यादा लगी है, तो इस मेहनत को देखते हुए लाइक ज़रूर करिएगा और अपने सारे दोस्त फ्रेंड सर्किल में फॉरवर्ड इस वीडियो को ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, और एग्ज़ाम से पहले सभी वीडियो हमारी दो mairathan class आएगी
Electrician I T I first year के लिए employability skill का। तो यह मैराथन फर्स्ट था, इसके बाद मैराथन क्लास टू आएगा, ठीक है। उसमें चार से आगे जितना चैप्टर है, टोटल आठ चैप्टर है, तो चार से आगे वाला जो पाँच है, छः है, सात है, आठ है, चार चैप्टर उसमें हम कंप्लीट करा देंगे। तो फिर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ उठाइएगा वीडियो देखकर, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके दोस्त, तो मिलते हैं इसके पार्ट सेकंड में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।